मुझे पता है अगर आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है तो कहीं न कहीं आप भी जो है बहुत जादा कन्फ्यूज हैं कि भाई D.U.S.O.L. ओपन के अंदर अगर मेरे को एडमीशन लेना है तो उसका क्या क्राइटेरिया है क्या मुझे D.U.S.O.L. के अंदर अगर जा रहे हैं कि सर क्या S.O.L. के लिए ओपन के लिए भी क्या मुझे C.U.E.T. देना है क्या मुझे C.U.E.T. देना है या नहीं तो बाई मैं बार बार आपको कह रहा हूं कि आपको इसके लिए कोई भी C.U.E.T. नहीं देना है बहुत बड़ा ना है ना ना और ना आपको S S.O.L. Open के admission के लिए C.U.E.T. नहीं देना है C.U.E.T. का जो exam है वो केवल regular students के लिए है अगर आप किसी भी university में किसी भी central university में regular admission लेना चाहते हैं D.U.S.O.L. Open के लिए आपको किसी भी तरीके का कोई test नहीं देना है दूसरा question यह है कि पाई इसके admission जो है वो कब से start होंगे तो भाई इसके admission के लिए आप बिल्कुल आपको कोई tension लेने की जरूरती नहीं है इसके admission अभी start नहीं होने वाले है अभी आप term 2 की preparation कीजिए अच्छे से बढ़ाई कीजिए इसके admission की जो बात है वो बात करोगी कम से कम मई में ठीक है मई में जो है इसके admission चालू होंगे औ और अराम से मई, जून, जुलाई, अगस, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, अराम से late fees तक जो है अगस्त, अक्टूबर तक इसके admission चलेंगे तो आपको जो है tension लेने की बात नहीं है अभी फिलाल में अगस्त लिग देता हूँ, अगस्त end तक ठीक है अच्छा दूसरा question यह है कि भाई इसके लिए जो है minimum कितने percent marks जो है चाहिए होते हैं do sol open के अंदर अगर मेरे को admission लेना है तो मेरे भाई इसका सीधा सीधा सा सवाल जवाब है आपके पास के इवल 12 की पास की degree होनी चाहिए minimum by 50% marks भी अगर आप लियाओगे ना तब भी आपका sol के अंदर admission हो हो जाएगा 50 के आप 45 भी लियाओगे तब भी admission हो जाएगा ठीक है जिसका कोई ना साथा उसका है sol open सिंपल सी बात है 50 60 70 80 90 आप 100% भी number लियाओ आपका admission हो जाएगा sol open के अंदर आपको इसके अंदर tension लेने की बिलकुल भी बात बिलकुल भी घवराने की जरुरत जो है नह इतने भी percent number आएं आपका admission sol open के अंदर हो जाएगा अगला question यह है कि भाई क्या इसके अंदर भी cutoff निकलती है क्या इसके अंदर अगर मुझे admission लेना है तो क्या कोई cutoff निकलती है क्या कि 12th के marks के base पे जितने भी number आएंगे उस number के बिहाफ पे cutoff निकलेगी तो भाई इसके mark से कह सकते हूं यहाँ पे भी matter नहीं करते हैं चीक है जी अच्छा दूसरा question यह है कि भाई अगर मेरे को जो है become owners करनी है open से अगर मुझे become owners करनी है तो क्या मैं जो है without maths without maths जो है become owners कर सकता हूं या कर सकती हूं तो भाई इसका सीधा सीधा जवाब है ना क्योंकि आपको mathematics, statistics, economics यह सारे के सारे subjects आपको देखने के लिए मिलेंगे और इनके अंदर mathematics होती है तो math आपको आनी ही चाहिए अगर आप become owners करते हैं तो इसके exam कब होते हैं अगर अब माल लीजे बगर आप मही में admission लेते हैं मही जून में तो इसके exam कब होते हैं तो भाई आपको पता होना चाहिए कि D.O.S.O.L. के अंदर जो है semester system चलता है semester system का मतलब होता है कि एक साल के अंदर दो बारी exam होते हैं एक बारी first semester के होंगे एक बारी second semester के होंगे अगर आप भी आप मही जून में admission लेंगे तो आपका जो exam है वो December में होगा फिर June में होगा फिर ऐसे ही फिर आप second year में आजेंगे second year के अंदर क्या होगा third semester के exam होंगे fourth semester के exam होंगे ठीक है फिर December में होंगे फिर June में होंगे इसी तरीके से फिर आप third year में आजेंगे तो third year के अंदर फिर आपका जो है fifth semester के exam होंगे और sixth semester के exam होंगे ठीक है फिर December में भी होंगे और June में भी होंगे त तो अब आपको S.O.L. open के अंदर अगर admission लेना है तो आपको tension लेने की बाद बिल्कुल भी नहीं है, कोई C.U.T. नहीं देना, ना और ना, सबसे बड़ा ना, कब होंगे admission मही के मही से start होंगे, अगस्त तक चलते रहेंगे, minimum percent में आपको बता दिया, आप पास हो जाओ, काफ लगते हैं, इसके अंदर जो है, लड़के, लड़कियां दोनों ही admission ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसी के अंदर एक और, अच्छा, class कब लगती है, ठीक है, इसकी classes जो है, वो कब लगती है, इसकी classes जो है, केवल यह कह सकते है, Saturday, Sunday, mostly Sunday ही इसकी केवल class लगती है, इसी के अंदर एक और चीज होती है, यह वो भी मैंने आपको बताया है, S.O.L. का, इसी के अंदर एक और चीज होती है, यह है NCWeb, इसके अंदर केवल जो है, लड़कियां admission ले सकती हैं, इसके अंदर लड़के admission नहीं ले सकते हैं, अब यह क्या दिक्कत है, यह समझिए इसके अंदर admission लेने के लिए क्या होता है इसके अंदर admission लेने के लिए cut off निकलती है cut off कैसे निकलती है इसके लिए 12th के marks जो है 12th के marks जो है वो matter करते हैं जितनी ज़ादा आपकी percentage आएगी 12th के अंदर उतना अच्छा college आपको जो है allot हो जाएगा जिस भी college के अंदर आपका जो है नाम आ रहा है लेकिन इसमें केवल लड़कियां ही admission ले सकती है लड़के इसके अंदर admission जो है नहीं ले सकते हैं इसमें cut off निकलती है 12th के mark जितने ज़ादा होंगे 80%, 90%, 95%, 100% उत्ता अच्छा college आपको a lot हो जाएगा ठीक है बतल्ल लड़कियों के पास तो दुन option है वो SOL में जाना चाती है SOL में जा सकती है NC Web में जाना चाती है NC Web में जा सकती है जहां पे भी जाना चाहें वाँ पे जा सकती है तो अगर आप यह पूछे इसकी भी जो classes है इसकी भी जो classes है वो जो है भाई Saturday और Sunday को ही लगती है अब अगर आप यह पूछे कि लड़कियों के लिए SOL जादा बढ़िया है या NC Web जो है वो जादा बढ़िया है ठीक है तो भाई इसकी एडवांटेज के अगर हम बात करें आप इसके अंदर जो है नॉर्मल आप इसके अंदर B.com कर सकते हो आप इसके अंदर B.A. कर सकते हो आप इसके अंदर M.com कर सकते हो आप इसके अंदर M.A. कर सकते हो किसी भी तरीके का honors course इसके अंदर नहीं होता जबकि SOL के अगर हम बात करें यहाँ पे आप B.com, B.com owners, B.A.B. owners यह सारी की सारी चीज़े आप इसके अंदर कर सकते हो लड़के लड़कियां सब के लिए है SOL के अंदर कोई cut off नहीं निकलती है ठीक है इसमें बस pass हो जाओ आपका admission हो जाएगा ठीक है तो आपके जित्ती भी confusion है अभी भी किसी कोई doubt है आपका SOL से लेके या NCWeb से लेके तो आप मेरे को comment box में comment करके पूछ सकते हैं चीक है जी तो मिलते हैं आप से next वीडियो में ऐसी interesting topic के साथ तब तक के लिए have a good day bye bye take care